लाहल उठाये जारे टीमसी के तरफ से भी क्योंकि वो बोल रहे है कि यहीं पर बीजेपी का माइंडसेट एक्सपोज हो जाता है क्योंकि बीजेपी जो नारी शक्ति के बारे मैं बात करती है उरूर की नेता नारी के खिलाफ जिसतरांग से टिप्ड़नी करते हैं तो उन्हे माफी मांगनी चाहिए और उनके खिलाफ आक्शन ले लेना चाहिए लेकिन तुरंद आक्शन लेते हुई वहीं पर पार्टी के प्रभारी और पार्टी के जो नैशनल प्रेजिडेंट जेपी नडड़ा है उन्होंने एक्स्प्लेनेशन मांगी है स्पष्टी करण मांगा दिलीब कोर्स से उन्हें चिठी भेजी गई है कि आखिरकार आपने ऐसा अपत्ती जनक बयान क्यों दिया क्योंकि पार्टी ऐसे बयानों के साथ और समर्थर नहीं देती और उनसे पूछा गया है कि आखिरकार आपने ऐसा बयान क्यों दिया वो भी ममता बैनर जी की खिला पर्सनल अटैक्स हम देख पा रहे हैं के दोनों पार्टीस की तरफ से और वो भी महिलाओं के अगेंस पिछले दो तिन दिनों में जो देखा किया उसके उपर जो आउट्रेज है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है अद्रिजा के पास चलते हैं हम अद्रिजा हमारे साथ परस्प्राइन में अगा पास अच्छिए हम उसली जूड को आपनरजी की जूड एफ उस जाह हैं और में बड़ता स्टेट और अव जू लगाश की आप एंगा उपलता हैं झाल तर जू थे जूड़ता हैं ऑ्ल्हा हैं जदा पार्ट और उपर इंट ड्र आवा जड़ता back to me. They have a problem with the kind of language that was used in this whole matter. However, regarding the letter when he was asked, he has also mentioned that this is an official matter and his office will be replying back to the letter that has been given him by the BJP where he was show caused. But of course, he comes out and he says that he does not have any personal enmity with Mamata Manji and the statement that he has made was a complete political statement. All right. So as far as the reactions that have been coming in because an answer has been sought from Dilip Ghosh because Adrija, अगर शोकॉस नोटिस की भी बात की जाए, तो अखिरकार क्या लिखा गया है वो शोकॉस नोटिस में? जी बिल्कुल देखिये, जो शोकॉस नोटिस है, उसमें ये क्लियरली लिखा गया है कि जिस तरीके का भाषा, जिस तरीके का लैंगविज यूज किया है दिलिब खोश ने, उसका क्लारिफिकेशन मांगा गया है उनसे और ये भी बोला गया है कि इस तरीके का जो स्टेटमेंट है, वो BJP भारतिया जनता पार्टी जो है बिल्कुल ही सपोर्ट नहीं करते हैं और इस्पेशली हम देखते हैं कि संदेश काली का जो मार्टर हुआ था वेस्विंगॉल में, तो उसमें BJP जो है बहुत बड़े तरीके से नारी शक्ती के बात किया है, PMC को बहुत क्रिटिसाइज किया है क्यूंकि वो नारी शक्ती को सामने में लेके आ रहे थे, लेकिन उसी पार्टी का अगर एक नेता ऐसे स्टेटमन करते हैं तो वही एक बात किया है। तो वही एक बात किया है। तो वही एक बात किया है। वही एक किया हैं शक्ती किया कृपिक स्टेट को टिकाटी को अगेच候। वही एक बात किया हैं ओगेचार के रहे थे वही हो सेखिएार के रहे थे 1 है। में पर फिह एक स Freedom स्च लिए गThen that was the political statement that I have made and second of all the people who on a regular basis just because he's a man does not have respect I mean if a woman makes a statement then a woman card is taken out and is played. All right. So, that kind of statement that is now coming in on part of Dilip Ghosh where he is expressing regrets over the statement that he made against Mamata Banerji. Adruja, thank you very much for joining in.